हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे यूट्यूब चैनल में। दोस्तों आज हम सीखेंगे कि अपने जो है आधार कार्ड को बनवाया होगा तो इस तरह का आपको रिसीविंग मिला होगा। तो दोस्तों इससे Enrolment ID से आपको जो है आधार कार्ड कैसे डाउनलोड करना है आज ये वीडियो में बताएंगे। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। इसके लिए सबसे पहले अपने क्रोम ब्राउज़र को ओपन करना होगा दोस्तों अपने कंप्यूटर में। तो ओपन करने के बाद आपको सर्च करना होगा U I D A I। जैसे आप सर्च करेंगे कुछ इस प्रकार का लिंक आता है आपके कंप्यूटर में, कुछ इस प्रकार का पेज खुलता है। तो फर्स्ट वाला जो लिंक आपको दिख रहा है U I D A I का, उस पर आपको सेलेक्ट करना होगा। करने के बाद select your preference language to enter the website. तो दोस्तों आपको इंग्लिश सेलेक्ट करना होगा। सेलेक्ट करने के बाद दोस्तों कुछ इस प्रकार का आधार का ऑफिशियल वेबसाइट खुलता है। तो गेट आधार वाले ऑप्शन में आपको डाउनलोड पर, डाउनलोड आधार वाले ऑप्शन पर क्लिक करना होगा। जैसे दोस्तों आप इस पर क्लिक करते हैं कुछ इस प्रकार का फिर से आपके सामने पेज ओपन होगा। तो डाउनलोड आधार वाले ऑप्शन पर आपको क्लिक करना होगा। जैसे दोस्तों आप आधार कर, क्लिक करेंगे तो कुछ इस प्रकार का तीन तरीके से आपको आधार कार्ड डाउनलोड करने का ऑप्शन मिलेगा। तो दोस्तों मैं Enrolment ID से आधार कार्ड को डाउनलोड करूंगा। तो दोस्तों सबसे पहले जो है आपको इनरोल, Enrolment ID डालना है। जैसे दोस्तों आप Enrolment ID डाल, डालते हैं, डालने के बाद इसमें जो दोस्तों आपको 28 डिजिट पुराना है। तो दोस्तों आपको Enrolment ID डालने के बाद आपको जो है अपना ईयर सेलेक्ट करना, उसके बाद आपको मंथ सेलेक्ट करना, उसके बाद डे सेलेक्ट करना है। याद रहे दोस्तों बीच में आपको गैप नहीं देना है। उसके बाद आपको कितने बजे ये सबमिट किया गया है, तो पहले आवर, उसके बाद मिनट, उसके बाद सेकेंड देना होगा। जैसे दोस्तों आप सेकेंड इस पर फिल करते हैं, फिल करने के बाद आपको कैप्चा इस पर, कैप्चा इसमें फिल करना होगा। जैसे दोस्तों आप कैप्चा फिल करते हैं तो आपको एक ऑप्शन आएगा, यहाँ पे नीचे दिख रहा है, उस वो थोड़ा ब्लू कलर का हो जाएगा। दोस्तों आपको सेंड ओटीपी जो है दिख रहा है उस पर आपको क्लिक करना होगा। जैसे दोस्तों आप सेंड ओटीपी पर क्लिक करते हैं तो जो भी आधार नंबर में लिंक होगा उस पर ओटीपी जाके आपको इसमें फिल करना होगा। तो दोस्तों इस तरह से आपका आधार कार्ड डाउनलोड होगा। तो राइट साइड में एक ऑप्शन आएगा, वहाँ से आप इसको ओपन कर सकते हैं। तो दोस्तों इसी तरह से जो है अपने Enrolment ID, ID से जो है आप अपने घर बैठे आधार कार्ड को डाउनलोड कर सकते हैं। हाँ, और इसको दोस्तों आप पीडीएफ में भी सेव कर सकते हैं या तो आप प्रिंट भी कर सकते हैं। तो दोस्तों मैं इसको पीडीएफ में कर सेव कर दे रहा हूँ। सेव करने के बाद दोस्तों आपको जो है ये इसमें कुछ सिक्योरिटी के लिए पासवर्ड दिया रहेगा। तो दोस्तों आपको जो है जिस भी कैंडिडेट का ये कर रहा है तो उसका जो फोर लेटर, अ, अल्फ़ाबेट में आपको कैपिटल लेटर में डालना, डालने के बाद आपको जो है आपका जो भी ईयर है वो सेलेक्ट करना होगा। जैसे दोस्तों आप सेलेक्ट करेंगे तो आपका जो है आधार कार्ड दोस्तों ओपन हो जाएगा। तो दोस्तों मेरा ये जो पीडीएफ वाला है ये थोड़ा इसमें कुछ प्रॉब्लम हो रहा है, तो दोस्तों मैं अभी इसमें पासपोर्ट डाल के अभी दिखाता हूँ। तो दोस्तों आपको नाम डालना है चार अक्षर, उसके बाद डेट ऑफ बर्थ, डेट यानी कि ईयर डालना है। तो इसी तरह से दोस्तों आप जो है आधार कार्ड को डाउनलोड कर सकते हैं। तो थैंक यू दोस्तों, मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में।